दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस, Haryana Police Constable का जो एग्ज़ाम हुआ था 2016 का, तो इसमें हम लोग 100 क्वेश्चंस देखेंगे सभी विद आंसर के साथ। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। कुछ क्वेश्चन Current Affairs के आए थे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में हम लोग देखेंगे। तो ये प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, भारत के वर्तमान प्रधान न्यायमूर्ति हैं। तो गाइस 2016 में कौन थे? Option B T S Thakur. लेकिन हाल ही में मतलब वर्तमान में कौन है तो आपको कमेंट करके बताना है। अगला क्वेश्चन आया था के चंद्रशेखर राव किस राज्य के वर्तमान मुख्यमंत्री हैं? तो ये 2016 में कौन से थे? ऑप्शन है तेलंगाना में, लेकिन अब कौन है तो आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है। अगला है वैश्विक निवेशक शिखर सम्मेलन वर्ष 2016 में कहाँ आयोजित हुआ? तो ऑप्शन ए गुड़गांव गुरुग्राम। वर्ष 2020 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेल कहाँ आयोजित होंगे? तो ये आया था क्वेश्चन, तो ये हो जाएगा जापान। रामायण में लक्ष्मण की पत्नी थी तो कौन थी? Option A Urmila. अगला है कालका नगर किस राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? Option C N H twenty two. रेगिस्तान सहित महाद्वीप है। ऑप्शन बी यूरोप महाद्वीप। भारत में बनी पहली थ्री डी फिल्म है तो कौन सी है? Option D my dear Kuttichathan. Bharat का संविधान किस दिन लागू हुआ? तो ये हुआ छब्बीस एक दो हजार सॉरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। फिरोजपुर झिरका उपमंडल के तीनों ओर कौन सा प्रदेश है? तो ऑप्शन ए राजस्थान। सेना अध्यक्ष जनरल दलबीर सिंह सुहाग का पैतृक गांव किस जिले में है? Option D Jhajjar. आपका है ढाई सौ मीटर लंबाई की एक ट्रेन एक खंभे को बारह सेकंड में पार करती है, तो उस ट्रेन की गति किलोमीटर प्रति घंटा में है। तो गाइस देखिए लंबाई मीटर में है, ये सेकंड में समय है। लंबाई को आपको किलोमीटर में करना है और सेकंड को आपको मिनट में कन्वर्ट करना है। तो कैसे करेंगे? चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटे समय, डिस्टेंस अपान में टाइम। तो दूरी कितनी है? ढाई सौ मीटर, ढाई सौ लिख दिया। टाइम कितना है? बारह। अब गाइस मीटर पर सेकंड को किलोमीटर प्रति घंटा में कन्वर्ट करने के लिए क्या करेंगे? अठारह बटे पाँच का मल्टीप्लाई।
तो आपको चाल तो निकालनी है, मतलब गति निकालनी, तो चाल बराबर ये दिया हुआ है तो चाल बराबर ये लग गया। अब ये पाँच से काटेंगे तो पचम पच्चीस और ये पचास। ओके, तो गाइस काटने पर आपका आंसर आएगा पचहत्तर किलोमीटर पर आवर। तो आंसर हो जाएगा option B, option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है पंद्रह बटे तेरह डिवाइड बाई सात बटे उनतालीस मल्टीप्लाई एक बटे एक सौ दो बटे आठ का मान क्या होगा। तो गाइस इस क्वेश्चन को हम लोग बॉडमास रूल से सॉल्व करेंगे। सबसे पहले हम लोग डिवाइड वाला पोर्शन सॉल्व करेंगे। तो गाइस ये डिवाइड हटेगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो ये हो जाएगा पंद्रह बटे तेरह, ये सात बटे उनतालीस है तो अगर मल्टीप्लाई होगा तो उनतालीस बटे सात हो जाएगा ये, और मल्टीप्लाई एक सौ दो बटे आठ हो जाएगा आगे। तो इसको सॉल्व जब करेंगे तो आपका हो जाएगा गाइस, काटने पर आंसर आएगा बाईस सौ पचानवे बटे अट्ठाईस। ओके, तो ये आपका आंसर निकलेगा और ऑप्शन में से आपका कोई भी आंसर ये नहीं मिलेगा। तो ये वाला थोड़ा सा क्वेश्चन डाउटफुल है, ये आया था। तो गाइस इतना आंसर आपका अगर मिलता है तो आप कमेंट करके बताइएगा। अगला देख लेते हैं। गाइस देखिए आप फ्रैक्शन की वैल्यू दी हुई है, इसका लासा निकालना है। तो पाँच बटे छः कामा एक बटे दो कामा तीन बटे चार। तो सबसे पहले ऊपर वाला हम लोग लासा अगर निकालते हैं फ्रैक्शन वाली वैल्यूज को, तो लासा इक्वल टू क्या हो जाएगा, अंश का मतलब ऊपर जो दी हुई है अंश का लासा बटे हर का मासा। ओके, तो क्या हो जाएगा, अंश कितना है पाँच एक और तीन, तो पाँच गुणे एक गुणे या गुणा कर लो या कामा लगा लो, का लासा निकालना है और बटे हर का मासा, तो छः गुणे दो गुणे चार, गुणा कर लो या कामा लगा लो। ओके, तो गाइस देखिए ऊपर वाले का जो लासा आएगा पाँच कामा एक कामा तीन का, तो ये हो जाएगा पाँच, और नीचे ला मासा छः कामा दो कामा चार का लासा कित मासा कितना होगा दो, तो ये काटेंगे तो आपका कितना मिला पंद्रह बटे दो हो जाएगा। तो गाइस आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए पंद्रह बटे दो। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला है छिलछिला वन्य जीव अभयारण्य हरियाणा के किस जनपद में अवस्थित है? Option D Kurukshetra. Kohinoor पत्र के संपादक सेनानी थे, तो ऑप्शन डी बाल मुकुंद गुप्त। मुर्रा किसकी एक प्रजाति है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन बी भैंस की। निम्न में से किसके अभाव से रतौंधी जैसी आंखों की बीमारियां होती हैं? Option A vitamin A.
समुद्र में ज्वार भाटे का कारण क्या है? तो ऑप्शन सी ए और बी दोनों, मतलब ए है चंद्र का आकर्षण, बी है सूर्य का आकर्षण। हरियाणा में विवाह में पंचायती रुपया किसे दिया जाता है? ऑप्शन डी गांव के सम्मानित वृद्ध को। समुद्र तल में अचानक गति शक्ति के कारण होने वाली विशाल समुद्री लहर को खालिस्तान कहते हैं, तो क्या कहते हैं? ऑप्शन सी टी सुनामी कहते हैं। अगला है, यह एक प्रसिद्ध ओडिसी नर्तक है, तो ऑप्शन डी सोनल मान सिंह। निम्नलिखित में से हरियाणा से केंद्र सरकार में कौन मंत्री नहीं है? तो ऑप्शन डी कंवर पाल। रबी और खरीफ के अतिरिक्त भारत की तीसरी फसल ऋतु कौन सी है? तो ऑप्शन ए जायद। ए ओ ह्यूम द्वारा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई? तो ऑप्शन बी अठारह सौ पचासी। देखिए अगला क्वेश्चन है, आपको कमेंट करके बताना है कि एल एम एन और ओ ये क्या हैं, आपस में भाई हैं, एल एम एन ओ। अब आगे कहता है एल ओ से काला है, तो मतलब एल हो जाएगा ग्रेटर देन ओ, मतलब एल क्या है, ओ से काला है, ना कि बहुत ज़्यादा काला है। आगे कहता है एन जो है उन सब में गोरा है, तो एन जो है अन्य तीनों भाइयों से क्या है, गोरा है। ओके, आगे कहता है एम ओ से गोरा है, तो गाइस एम की अगर बात करते हैं एम की, तो एम ओ से गोरा है ना, तो एम गोरा है किससे, ओ से। आगे कहता है तो उनमें सबसे काला कौन सा है, तो सबसे काला तो आपका वही होगा एल वाला। ओके, क्योंकि ओ गोरे की बात हो रही है, एम ओ से गोरा है। अब देखिए एन भी गोरा है अदर सभी से, तो एल जो आता है मतलब एल जो काला है ओ से काला है, तो यहाँ पे काले की बात पहले ही एल से की जा चुकी है, तो option A is right answer. और एक बात याद रखिए, जो पहले हो जाए मतलब जिसकी पहले बात हो जाए तो इस टाइप के क्वेश्चन में आपका वही आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, देखिए अगला क्वेश्चन है, यदि कूट में इंडस को इससे लिखा जाता है और टेनिस को इससे लिखा जाता है तो स्टूडेंट को कैसे लिखा जाएगा? तो गाइस देखिए इंडस के अल्फ़ाबेट के लिए अलग अलग कोड है, टेनिस के अल्फ़ाबेट के लिए अलग अलग नंबर हैं, मतलब कोड है। तो स्टूडेंट के सारे अल्फ़ाबेट आपके टेनिस और इंडस में मिल जाएंगे, तो आप वही अल्फ़ाबेट के अल्फ़ाबेट कोड को रख दीजिएगा। एस देखिए स्टूडेंट का एस है, एस देखिए इंडस में लास्ट है एस, तो लास्ट का क्या है पाँच, तो पाँच रख दिया। आगे देखिए टी, स्टूडेंट का टी, टी का देखिए टेनिस में पहले आ रहा है तो दो हो जाएगा कोड, तो फाइव टू बस इतना ही करना है। देखिए फाइव सिक्स इसमें आ रहा है तो ये भी कट, फाइव सिक्स इसमें आ रहा है तो ये भी कट, फाइव सिक्स डी में भी आ रहा है ये भी कट, लेकिन फाइव टू जो आ रहा है वो केवल ऑप्शन सी में आ रहा है। तो आपको आंखें बंद करके आंसर लगाना है। तो अगर थोड़ा सा में मतलब हिंट मिल जाए तो आप आंखें बंद करके आंसर लगा दीजिएगा, option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन गाइस करते हैं। अगला है पिपलाद कृषि से संबंधित बाघोत तीर्थ किस जिले में है? तो ये हो जाएगा आपका ऑप्शन डी महेंद्रगढ़। अगला है काटो जलाओ कृषि का मतलब क्या है? तो ये होता है ऑप्शन डी झूम खेती। क्वेश्चन है 25 सितंबर को गुरुवार है, मतलब 25 सितंबर को आपका क्या है? गुरुवार। ओके, आगे कहता है तो उसी वर्ष में 25 अक्टूबर को कौन सा दिन होगा? तो शायद देखिए गाइस, सबसे पहले तो आपको जानना है सितंबर के बाद अक्टूबर आता है, तो कितने अक्टूबर तक दिया है? 25 अक्टूबर तक। अब गाइस गुरुवार में, सॉरी सितंबर में कितने टोटल दिन होंगे आपके, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए। 30 दिन होते हैं, तो 25 दिन तो आपके काट दो, बचे हुए 5 दिन को काउंट कर लो, तो 25 प्लस कितना हो जाएगा 30। अब 25 सितंबर से 25 अक्टूबर तक 30 दिन बचे आपके। अब इसमें विषम दिनों की संख्या हमें निकालनी है, तो इसमें 7 से डिवाइड कर देंगे तो सात चौक अट्ठाईस बचा कितना, 2 रिमाइंडर बचा, तो 2 आपका क्या हो जाएगा। देखिए गाइस आपका गुरुवार तो था, पता हो गया आपको, अब प्लस टू और कर दो, मतलब गुरुवार के 2 दिन और के बाद 2 दिन और जोड़ दो, तो शुक्रवार शनिवार, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन डी शनिवार। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। 31 क्वेश्चन है, यदि त्रिभुज ए बी सी में, तो क्या है आगे, कोण A B C is equal to ninety degree, मतलब यहाँ पर समकोण त्रिभुज की बात हो रही है। ओके, तो गाइस कोण ए बी सी मतलब ए बी सी ये दिया हुआ है त्रिभुज रेक्टेंगल, तो इसमें ये, ये वाला जो कोण है ये 90 डिग्री है। ओके, और आगे दे रहा है कोण बी ए सी क्या है, कोण बी ए सी ये कितना है 45 डिग्री। ओके, आगे कहता है A B is equal to क्या है, तो एक है एक सेंटीमीटर, तो साइन 45 का मान क्या होगा। तो गाइस देखिए साइन 45 की वैल्यू आपको पता होगी क्या होती है, वन बाई रूट टू। ओके, अगर आप साइन 45 निकालते हैं तो आपको सभी को पता होगा कि कितनी वैल्यू होती है वन बाई रूट टू। तो आंसर क्या हो जाएगा, Option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, यदि दो गोलों की त्रिज्याओं का अनुपात है थ्री रेशियो टू, मतलब आर वन अनुपात are to equal to क्या है, थ्री रेशियो टू। आगे कहता है तो उनके आयतनों का अनुपात क्या होगा। तो गाइस देखिए गोले का आयतन क्या होता है, आर क्यूब. तो अगर आयतनों का अनुपात पूछा गया तो R one cube equal to sorry R one cube अनुपात are to cube क्या हो जाएगा, तीन का whole cube. Okay, R one का मान तीन है तो ये तीन का होल क्यूब और are to का टू तो टू का होल क्यूब, तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन रेशियो आठ। ओके, तो सत्ताईस अनुपात आठ आपका आंसर हो जाएगा। तो option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, महिला साक्षरता दर किस जिले में सर्वाधिक है? तो गाइस इसका आंसर हो जाएगा option B Gurgaon Gurugram. Cryogenics का मतलब क्या है? तो क्रायोजेनिक्स का मतलब होता है ऑप्शन ए बहुत निम्न तापमान का अध्ययन। वनस्पति के द्वारा शोषण किया गया अतिरिक्त जल ज़्यादातर इसके द्वारा हवा में विलीन होता है। ऑप्शन ए पत्ते की ऊपरी सतह। न्यूट्रॉन की खोज किसने की? तो ये की थी ऑप्शन ए चैडविक। सौर परिवार में निम्न में से कौन सा ग्रह सूर्य से अधिकतम दूरी पर है? तो ऑप्शन सी वरुण। मास्टर चंदगी राम का खेल किस खेल से संबंध है? तो ऑप्शन सी कुश्ती। दो या दो से अधिक कंप्यूटरों को जानकारी बांटने के लिए आपस में जोड़े जाने को कहते हैं। तो ऑप्शन ए नेटवर्क। आदि बद्री का संबंध किस पवित्र नदी से माना जाता है? Option C Saraswati. Rickets या रिकेट्स बीमारी किसके अभाव से होती है? तो ये हो जाएगा आपका option D vitamin D. Computer का वह भाग जो प्रोग्राम डिज़ाइन करता है, लिखता है और मेंटेन करता है, क्या कहलाता है? तो ऑप्शन डी प्रोग्रामर कहलाता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पानीपत से किस अभियान को प्रारंभ किया था? तो ऑप्शन बी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष से आकाश कैसा दिखता है? ऑप्शन बी काला। विज्ञापन, नाम पट्ट और सजावटी रोशनी में आमतौर पर इस गैस का उपयोग किया जाता है। तो ऑप्शन बी नियॉन।
डेरा सच्चा सौदा आश्रम किस जिले में स्थित है? Option C Sirsa. काफ़ी का उत्पादन नहीं करने वाला भारतीय राज्य है। Option B Andhra Pradesh. अगला देखते हैं गाइस है x का मूल क्या होगा, मतलब ये संख्याएं दी गई हैं, x के स्थान पर क्या कौन सा नंबर आएगा। तो देखिए तीन से छः बनने में कितना ऐड हुआ, प्लस का तीन। अब छः से दस बनने में कितना ऐड हुआ, प्लस का चार। अब दस से पंद्रह बनने में कितना ऐड हुआ, प्लस का पाँच। तो गाइस देखिए पहले तीन, फिर चार और पाँच, तो पाँच के बाद क्या होगा, प्लस का छः ऐड होगा। तो पंद्रह में छः ऐड करते हैं तो आपको क्या मिलता है, इक्कीस। तो option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। कि अगला क्वेश्चन है आपका, निम्न श्रृंखला में ऐसे कितने दो हैं जिसके तुरंत पहले तीन नहीं हैं लेकिन तुरंत बाद चार हैं। तो गाइस देखिए एक तो आपका दो ये हो गया क्योंकि इसके पहले तीन नहीं है लेकिन तुरंत बाद क्या है, चार। अब गाइस देखिए अगला दो देखते हैं, इसके पहले चार है तो बाद में तीन, ये कट। और अगला देखिए दो, इसके पहले तीन है तो ये भी कट। तो एक बार तो काउंट हो चुका है। अगला देख लेते हैं, दो के पहले तीन है ये भी कट, फिर दो के पहले चार है लेकिन बाद में चार नहीं है तो ये भी कट। अब देखिए दो के पहले चार है लेकिन बाद में तीन है तो ये भी कट। अब देखिए दो के पहले तीन है बाद में चार है तो ये भी कट। अब गाइस दो के पहले चार है और बाद में भी चार है तो ये भी सही हो जाएगा, तो एक प्लस एक ये हो गया। आगे देखिए दो के पहले तीन है बाद में चार, ये भी कट। तो ऐसे दो हैं, मतलब दो दो बार हैं जिनके पहले तीन नहीं है लेकिन तुरंत बाद क्या है, चार। ओके चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। आठ मार्च 2016 को राष्ट्रपति महोदय ने हरियाणा सरकार को किस उपलब्धि के लिए पुरस्कृत किया? तो गाइस ये हो जाएगा ऑप्शन बी, लिंग अनुपात में सुधार। अगला क्वेश्चन है, साकार का विपरीतार्थक मतलब विलोम क्या होगा? तो ऑप्शन डी निराकार। निम्नलिखित वाक्यों में शुद्ध वाक्य क्या है? तो ऑप्शन ए राम अच्छा लड़का, ये सबसे शुद्ध वाक्य है, लेकिन बी, सी और डी गलत हैं। अगला इनमें से शुद्ध शब्द कौन सा है? तो ऑप्शन बी अध्यापक सबसे शुद्ध मतलब शब्द है। अध्यापक को ऐसे नहीं लिखते हैं, अध्यापक को ऐसे लिखा जाता है। अगला है दिन शब्द का विशेषण रूप है, तो ऑप्शन सी दैनिक। अगला है जहर का घोंट पीना मुहावरे का अर्थ है। तो जहर का घोंट पीना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन ए चुपचाप अपमान को सहन करना। अखंड का शब्दार्थ क्या होता है? तो ऑप्शन सी जिसके टुकड़े ना हो। बूढ़ा शब्द का भाववाचक संज्ञा रूप है, तो ऑप्शन ए बुढ़ापा।
क्वेश्चन है, यदि छः की घात two x is equal to बारह सौ छियानवे तो एक्स की वैल्यू क्या होगी? तो गाइस देखिए, इस बारह सौ छियानवे को हम लोग छः की घात में अगर कन्वर्ट कर लेते हैं तो टू एक्स मतलब एक्स की वैल्यू निकल आएगी, क्योंकि जब बेस समान होते मतलब आधार समान होते तो घातों को हम लोग तुलना करके हट निकाल लेते हैं। तो देखिए, अगर छः आधार इसमें है तो आगे भी ये छः हमें बनाना पड़ेगा, तो छः गुणे छः गुणे छः गुणे छः, चार बार मल्टीप्लाई करते हैं। छः गुणे छः गुणे छः कितना होता है? दो सौ सोलह, और दो सौ सोलह में छः का मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा बारह सौ छियानवे। ओके, तो ये हो जाएगा छः की घात two x is equal to छः की घात चार। आधार समान है तो हम लोग घातों की तुलना करेंगे, तो टू एक्स इजकल टू क्या हो जाएगा? फोर, चार से दो काटेंगे तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी? दो। तो option B is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा बिंदु तीसरे वृत्तपाद या क्वाड्रेंट में आता है? तो गाइस आपने कार्तीय तल देखा होगा, ये पहला क्वाड्रेंट होता है, ये दूसरा होता है, ये तीसरा होता है और ये चौथा होता है। ये एक्स एक्स मान लेते हैं, एक्स डैश, ये बाई बाई डैश मानते हैं। तो गाइस देखिए ये तीसरा क्वाड्रेंट है, इसमें जो सिंबल आएंगे मतलब चिन्ह आएंगे कौन से कौन से आते हैं? Minus minus. तो गाइस देखिए ऑप्शन देख लीजिएगा, माइनस माइनस किस में है? तो ऑप्शन सी में है, minus two comma minus three. तो आपका ये वाला सही हो जाएगा, उनसठ वाला। ओके, तो उनसठ का हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, दाहिने हाथ का शंख किस लेखक की रचना है? ऑप्शन सी गुलाम हुसैन शाह। अगला क्वेश्चन है, एक बटा दो प्लस एक बटा दो इंटू एक बटा दो, तो कैसे सॉल्व करेंगे? तो सबसे पहले बॉडमास रूल लगाएंगे। सबसे पहले क्या सॉल्व होता है बॉडमास में? मल्टीप्लाई। तो ये हो जाएगा एक बटा दो प्लस एक बटा चार। अब एलसीएम लेंगे तो कैसे करेंगे? चार एलसीएम हो जाएगा, ऊपर आएगा दो प्लस एक, तो तीन बटे चार आपका आंसर हो जाएगा। तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। चारे के घिरने की एक निश्चित संख्या पैंतीस पशुओं को बारह दिन के लिए पर्याप्त है। यदि हर पशु को प्रतिदिन आठ घिरनी चारा दिया जाता है। ओके, इतना हो गया। आगे कहता है वही मात्रा की घिरनी बयालीस पशुओं को रोजाना प्रति पशु की पाँच घिरनी देने से कितने दिनों के लिए पर्याप्त होगी? तो आपका M one D one V one upon क्या हो जाएगा? M two V two. Okay, अब हमें डी टू इजकल टू क्या हो जाएगा? ये वाला M one D one B one equal to क्या होता है? M two D two V two. तो डी टू आप निकाल सकते हैं M one D one B one upon M two V two. तो एम का मान गाइस कितना है? पैंतालीस पशु हैं, दिन कितने हैं? बारह हैं, और बी का मान क्या है? आठ, बटे कितना हो जाएगा? बयालीस पशु हैं और इंटू पाँच। अब अगर काटते हैं तो आपका आंसर क्या आता है, मैं आपको बता देता हूँ।
ऑप्शन बी सोलह। इसको आप कैलकुलेशन करके देख लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा सोलह। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। रानिया नगर किस जिले के अंतर्गत आता है? तो ऑप्शन बी सिरसा। अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है, एक निश्चित कूट भाषा में इसका अर्थ जो है इज it okay, और इसका अर्थ है that was easy, और इसका अर्थ है what is this. तो उस भाषा में ओके लिए, ओके के लिए किस कूट का प्रयोग करेंगे? तो गाइस देखिए इसका जो अर्थ है ये है, इसमें ओके आ रहा है लेकिन और किसी में ओके नहीं आ रहा है। तो ओके के लिए हम लोग शब्द निकालेंगे तो किस शब्द का यूज होगा? तो अगर हम लोग इसका पता कर लें और दैट का पता कर लें तो ओके ऑटोमेटिक आपका आ जाएगा। तो गाइस सबसे पहले इज़ का निकालेंगे, is is इसमें आ रहा है और what is this इसमें आ रहा है इज़. तो इनके अर्थ में क्या क्या कॉमन है देखिए। तो गाइस आपका कॉमन हो जाएगा एल ई, एल ई। तो इज़ क्या क्या हो, क्या हो जाएगा एल ई। अब गाइस हम लोग दैट का निकालेंगे, दैट इसमें है और दैट इसमें है, ओके। और इसके अर्थ में देखिए क्या क्या कॉमन है। जब दोनों में that common हो गया तो इसके अर्थ में क्या क्या कॉमन है, एस ई एस ई, तो दैट का क्या आ जाएगा आपका एस ई, लास्ट में बचता है ओके। तो ओके का क्या हो जाएगा आपका guys B O. Option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। गाइस अगला क्वेश्चन है, यदि एक से पचास तक की संख्याओं में से पाँच से विभाजित होने वाली संख्याएं और ऐसी संख्याएं जिनमें पाँच का अंक है निकाली जाती हैं तो कितनी संख्याएं शेष बचेंगी? तो टोटल संख्याएं पचास हैं और गाइस इसमें पाँच पाँच दो बार आए तो इनको ऐड कर देंगे तो दस आएगा, तो पचास में से अगर दस घटाते हैं तो आपका आंसर आ जाएगा चालीस, ऑप्शन बी चालीस। तो मैंने आपको डायरेक्ट बता दिया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से आषाढ़ी या रबी की फसल कौन सी है? तो ऑप्शन डी ये सभी, मतलब गेहूं, चना और सरसों। अगला क्वेश्चन है, लुप्त पद का पता लगाइए। यहाँ पर बताना है कि कौन से अल्फ़ाबेट आएंगे। तो गाइस देखिए स्टार्टिंग का ई है, देखिए ई से हमें जी बनाना, पहले पहले अल्फ़ाबेट उठा लेते हैं। ई का अल्फ़ाबेट कोड होता है पाँच और जी का होता है सेवन, तो पाँच से सात बनने में कितना ऐड हुआ, प्लस का दो। अब जी से आई बनाना पहला अल्फ़ाबेट, इसी का दूसरे वाले का, तो जी का होता है सेवन, आई का होता है नौ, कितना ऐड हुआ दो। आगे भी गाइस पहला अल्फ़ाबेट बनाने के लिए दो ऐड होगा, तो आई में आई का अल्फ़ाबेट कोड क्या होता है नौ, नौ में दो ऐड करेंगे तो आपका आ जाएगा ग्यारह, तो ग्यारह किसका होता है के का। तो गाइस देखिए के किसका किसका है, के इसमें नहीं आ रहा ना ही इसमें आ रहा, तो आपका बी या सी में से, सॉरी बी या डी में से आपका एक आंसर हो सकता है। अब एल से हमें बनाना है एल, ओके, तो एल से एल बनाना है तो कुछ नहीं ऐड हुआ। फिर से देखिए एल से एल बनाना कुछ नहीं ऐड हुआ, मतलब जीरो जीरो रहा।
तो आगे भी जीरो रहेगा, तो एल से एल ही आएगा दूसरा वाला अल्फ़ाबेट। ओके, के एल आपका हो गया। ओके, तो के एल इसमें भी है, इसमें भी है। अब देखिए एफ से हमें बनाना है एच, एफ का होता है सिक्स, एच का होता है एट, आठ प्लस का दो ऐड हुआ। अब देखिए एच से जे बनाना है, एच का होता है आठ, जे का होता है टेन, कितना ऐड हुआ, प्लस का दो। ओके, अब मतलब दो दो सभी में ऐड हो रहा है तो आगे भी दो ऐड होगा, तो जे का होता है दस, दस में दो ऐड करेंगे तो आपका हो जाएगा बारह, बारह किसका होता है, एल का, तो दो बार एल आपका इसमें मिल गया, तो option D is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन है फंडामेंटल शब्द के अक्षरों से निम्न में से कौन सा शब्द बनाया जा सकता है? तो ऑप्शन है डेटर, डेट्रीमेंटल। तो डेट्रीमेंटल में गाइस देखिए आर आ रहा है ये अल्फ़ाबेट, लेकिन फंडामेंटल में आपका आर कहीं नहीं आ रहा, तो पहला कट। अब नोज़, नोज़ में ओ अल्फ़ाबेट आ रहा है तो लेकिन फंडामेंटल में ओ नहीं, तो ये भी कट। अब गाइस सी आता है टेम, तो टेम के सारे अल्फ़ाबेट आपके मेंटल में मिल जाएंगे, फंडामेंटल में मिल जाएंगे, तो आपका ऑप्शन सी राइट आंसर हो जाएगा। अगला है छैल कड़े किस अंग में धारण करने वाला आभूषण है? ऑप्शन सी हाथ का। अगला देखिए क्या है, नाटक का संबंध है कलाकार से, तो संगीत का संबंध किससे होगा? तो ऑप्शन ए संगीतज्ञ से। ओके, अगला क्वेश्चन है इकहत्तर, करेक्टली स्पेल्ड वर्ड is, मतलब कौन सा चार ऑप्शन में से कौन सा शब्द है जो सही है? तो ऑप्शन ए आपका आंसर हो जाएगा। अगला है find the antonym of native. तो गाइस एंटोनिम, नेटिव का अर्थ होता है स्वदेशी या देशज, तो नेटिव का एंटोनिम मतलब विपरीत पूछा गया विलोम शब्द, तो इसका क्या होगा? एग्जॉटिक, ऑप्शन डी, मतलब एग्जॉटिक का क्या होगा? विदेशी, आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन करते हैं, he has been playing cricket, the tense of verb in the above sentences is. तो हैज़ बीन किस में यूज होता है? प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, क्योंकि आपका I N G भी यूज हो रहा है। ओके, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में, तो आपका प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस, तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन डी। अगला देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन गाइस कहता है कि the thief ran fast on seeing the policeman, the part of speech of the word fast in the above sentences is. तो फास्ट क्या है आपका? Option B adverb. Okay, अगला देख लेते हैं। तो डायरेक्शन पढ़ना पड़ेगा क्वेश्चन नंबर पचहत्तर और छिहत्तर के लिए कि in the below given sentences choose the part which contains errors. तो आपको एरर्स बताना है, जैसे कि सुनील is a, आगे है बेस्ट स्टूडेंट, आगे है in our class at present. तो इसमें क्या करना है देखिए गाइस, आपकी जो गलती है आपको क्या हो जाएगा, देखिए ऑप्शन ए हो जाएगा आपकी गलती ऑप्शन ए में। सुनील is a, ए के स्थान पर दा का प्रयोग होता, क्योंकि यहाँ बेस्ट आया तो यहाँ पर सुपरलेटिव डिग्री का प्रयोग हो जाएगा दा। ओके, अगला देख लेते हैं। The driver together with conductor and passengers were down. Okay, तो इसमें क्या होगा, देखिए बर डाउन के स्थान पर आपका क्या आएगा, बाज ड्राउंड, क्योंकि आपका, मैं आपको बताता हूँ पूरा का पूरा विस्तृत वर्णन करके। विद देखिए आया है विद, एज वेल एज या टुगेदर विद आदि द्वारा जब दो या दो से अधिक सब्जेक्ट्स जुड़े हों तो वर्ब का प्रयोग इन शब्दों के स्थान के आने पहले सब्जेक्ट के अनुसार ही होता है। तो गाइस सब्जेक्ट के अनुसार ड्राइवर क्या है आपका एक वचन, तो यहाँ पर वाज आएगा। जब भी विद या टुगेदर विद या एज वेल एज का प्रयोग हो तो जो हेल्प सॉरी हेल्पिंग वर्ब आएगी वो आपकी सब्जेक्ट के आधार पर आएगी। ओके, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन है आपका fill in the blank with the most appropriate alternative. जैसे कि दिया हुआ है देयर वर खालिस्तान व्यूवर्स देन एक्सपेक्टेड, तो यहाँ पर क्या आएगा आपको बता देता हूँ, ऑप्शन ए फीवर। अगला है choose the correct synonyms for lexicon, तो समान मतलब पर्यायवाची क्या होगा लेक्सिकॉन का, तो आपका आंसर होगा ऑप्शन सी डिक्शनरी। अगला क्वेश्चन है यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को आमतौर पर कैसे जानते हैं, तो option C multi user operating system. मानव शरीर के रक्त संचरण की खोज किसने की? Option C William Harvey. विकलांग नागरिकों को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा है? ऑप्शन ए दिव्यांग। प्रकाश संश्लेषण मुख्य रूप से किसका कार्य है? ऑप्शन ए पत्ता। अगला Reasoning का विषम को पहचानना है, चार ऑप्शन है। तो गाइस ये हो जाएगा। देखिए पेंगुइन के अतिरिक्त अन्य सभी सामान्य जगहों पर पाए जाने वाले वाले पक्षी हैं, जबकि पेंगुइन जो है वो बर्फ या ठंडी जगह पर पाया जाता है। Okay, option D. अगला है बाकी तीन के समूह से संबंध नहीं रखने वाला कौन है, कैसे करेंगे? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, क्योंकि ए देखिए छः का स्क्वायर है, बी में चौंसठ है, ये आठ का स्क्वायर है, और डी में इक्यासी है, ये नौ का स्क्वायर है, लेकिन सी जो अड़तालीस है ये किसी का स्क्वायर नहीं है, तो ये ये वाला सही हो जाएगा। अगला है भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर है, तो option C Indira Gandhi canal. Haryana का एकमात्र जिला जिसकी सीमाएं किसी अन्य प्रदेश को स्पर्श नहीं करती हैं, ऑप्शन डी रोहतक।
बार एंड पीस किताब किसने लिखी है? Option D Leo Tolstoy. वर्तमान भारतीय राष्ट्रध्वज की रचना किसने की? Option A Pingali Venkayya. Norway देश की राजधानी क्या है? तो guys option C Oslo. Guys अगला क्वेश्चन है, यदि इसका अर्थ है मतलब गुणा का अर्थ है प्लस, माइनस का अर्थ है गुणा, डिवाइड का अर्थ है माइनस और प्लस का अर्थ है डिवाइड, तो ये एक क्वेश्चन सॉल्व करनी है तो कैसे करेंगे? तो इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करते हैं तो बारह आगे दिया हुआ है प्लस, देखिए थोड़ा नीचे करके सॉल्व करते हैं, बारह आगे है प्लस, प्लस का अर्थ है देखिए क्या है, प्लस का जो अर्थ है आपका है डिवाइड, तो डिवाइड सिक्स, और डिवाइड का अर्थ क्या है गाइस, तो डिवाइड का अर्थ है माइनस, तो माइनस थ्री, और माइनस का अर्थ क्या है आपका, तो गाइस देखिए माइनस का अर्थ है मल्टीप्लाई, तो टू, अब मल्टीप्लाई का अर्थ है देखिए क्या है प्लस। अब एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे बॉडमास रूल से, इसको पहले सॉल्व करेंगे तो दो minus three into two plus eight, okay, तो ये हो जाएगा टू। अब मल्टीप्लाई सॉल्व करेंगे टू माइनस छः प्लस आठ, अब आठ और दो को अगर ऐड करते हैं तो दस, दस में से छः गया तो आपका आंसर हो जाएगा चार, तो आंसर हो जाएगा आपका option C is right answer. चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, ए बी सी ने एक व्यापार के लिए क्रमशः पचहत्तर हज़ार रुपये, नब्बे हज़ार रुपये और एक लाख पाँच हज़ार निवेश किए। यदि वर्ष के अंत में बी अपने मुनाफे के हिस्से से बारह हज़ार रुपये पाता है तो उस वर्ष का कुल मुनाफा कितना है? तो गाइस आपको कमेंट करके आंसर बताना है कि इसका क्या हो जाएगा। तो एक चीज़ बता देता हूँ, यहाँ पर आंसर तो आ जाएगा आपका छत्तीस हज़ार, मैंने आपको आंसर बता दिया, लेकिन आपको कमेंट करके बताना कि कैसे करा। अगला है, भैंस की औसत गर्भावधि होती है, तो इसका आंसर क्या होगा बताता हूँ। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी तीन सौ दस दिन। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, लॉग थ्री की वैल्यू है zero point four seven seven one, तो लॉग ट्वेंटी सेवन का मान क्या होगा? तो गाइस देखिए लॉग ट्वेंटी सेवन को हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, तो log is equal to sorry log twenty seven को ऐसे लिख सकते हैं तीन की घात तीन। अब देखिए तीन आगे आ जाएगा तो थ्री लॉग थ्री, और तो लॉग थ्री की वैल्यू आपकी क्या है ये, अब मान पुट कर दो तो three into zero point four seven seven one, तो मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा, आंसर आएगा one point four three three sorry three one three, तो आंसर क्या होगा option D is right answer. अगला देखते हैं क्वेश्चंस कौन सा है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन प्रसिद्ध सांगी नहीं है? तो ऑप्शन बी तुलसीदास शर्मा। पानी में रखे गए कोशिका का परासरणी आसमैटिक विस्तरण मुख्य रूप से इसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है। Option D vacuoles. खनिज संसाधनों में से किस जिले की प्रमुखता है? तो गाइस ऑप्शन ए महेंद्रगढ़।
ये देखिए गाइस, जो बचे हुए मैथ के क्वेश्चन है मैं आपको अगले वीडियो में प्रोवाइड करवा दूंगा, क्योंकि इसका सोल्यूशन जो होगा इसमें नहीं आ पाएगा, तो मैं सोल्यूशन पूरा आपको अगले वीडियो में, आने वाले वीडियो में प्रोवाइड करवा दूंगा। किस उत्सव को बासौड़ा भी कहा जाता है? ऑप्शन डी सीली सातम। अगला देखिए मैथी का है, ये भी करवा दूंगा बाद में। और लास्ट क्वेश्चन आज का है, सिख पंथ को मानने वाले व्यक्तियों की सबसे अधिक संख्या किस जिले में है? Option C Sirsa. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही। Thank you, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।